चालीस ka chakkar बाबू भैया, चालीस ka chakkar। क्या है कबड्डी में ये चालीस ka chakkar? हम्म पूरा वीडियो देखिए, पता करते हैं आज। नमस्कार, वणकम, सत श्री अकाल, स्वागत है आपका सुनील के सूत्र के इस चालीस के चक्कर वाले एपिसोड में। देखिए, बड़े बुजुर्ग तो कहते थे कि निन्यानवे के चक्कर में मत पड़ो, निन्यानवे के फेर में मत पड़ो। यहां पड़ा हुआ है चालीस का चक्कर। काहे भाई? पूरा वीडियो देखते हैं, धीरे धीरे चालीस के चक्कर की सारी परतें खुल जाएंगी। असल जो चक्कर है ना प्रभु, वो चल रहा है पॉइंट्स टेबल में, ये देख लीजिए। कल की जीत के बाद पुनेरी पलटन अब नंबर एक पे पहुंच चुकी है और मेरी किताब में वो भी प्लेऑफ के लिए क्वालिफाई कर चुके हैं। लेकिन असली आपको चक्कर मिलेगा नंबर सात से। चालीस का चक्कर बाबू भैया यहां से शुरू होता है। Tamil Thalaivas चालीस पर, यू मुंबा चालीस पर, Bengaluru Bulls चालीस पर और बंगाल उनके निकट उनतालीस पर। अब ये सारी टीम्स चाहेंगी कि Gujarat Giants, Haryana Steelers, Patna Pirates जो उनचास पचास पर हैं, एक एक दो दो मैच अगर ये हारते हैं तो इन उनतालीस चालीस वालों को ऊपर आने का भरपूर मौका मिल सकता है। Patna Pirates अगर आज जीतते हैं तो पचपन के साथ रहेंगे वो नंबर चार पर, लेकिन मजबूत हो जाएंगे। और अगर बुल्स जीतते हैं तो वो चालीस के चक्कर को पार करके लंबी छलांग लगा के नंबर सात पे आ सकते हैं। और अगर जयपुर पिंक Panthers जीते, वो पुनेरी पलटन को नीचे धकेल देंगे। इन दोनों की अपनी अलग ही लड़ाई चल रही है। और Tamil Thalaivas जिनके लिए एक भी हार बर्दाश्त नहीं है, वो भी आज का मैच जीतकर चालीस से हटकर पैंतालीस पर आ जाएंगे। रहेंगे भले वो भी नंबर सात पर, लेकिन बाकी चालीस के चक्कर में पड़ी हुई टीम्स पर वो एक एज प्राप्त कर लेंगे। तो समझ गए प्रभु, चालीस का चक्कर है क्या। अब इसी चक्कर को विस्तार से समझने की कोशिश करते हैं। पहला मैच Patna Pirates और Bengaluru Bulls के बीच में है। कहानियां क्या है? पहली कहानी, पिछला मैच इन दोनों टीम्स के बीच में हुआ था मुंबई में, वहां जीते थे बुल्स पैंतीस तैंतीस से, thirty five thirty three. Number two, Mayur Kadam जो पटना में तीन मैच खेले हैं और कितने कोई बारह पंद्रह पॉइंट कमा चुके हैं, दो हाई फाइव लगा चुके हैं, बुल्स से ही उन्होंने पदार्पण किया था प्रो कबड्डी में। और कहानी नंबर तीन, मोनू संधू, जर्सी नंबर पचपन, पटना वाले अब जर्सी पहनते हैं बुल्स की। बात नंबर दो, टीम के हालात क्या हैं, जीत के सूत्र क्या हैं। पहले बात करता हूं Patna Pirates की। आपने अपने घर में बेहतरीन काम किया है। टोटल जो पिछले पांच मैच खेले हैं उसमें से तीन जीते हैं, एक हारा है, एक मैच रहा है टाई। पिछला मैच आपने गुजरात जायंट्स को हराया बत्तीस बीस से, एक तरफा मैच बना के रख दिया भाई।
ओवरऑल आपने खेले हैं सत्रह मैचेस, जीते हैं आठ, हारे हैं सात, टाई रहे हैं दो। पॉइंट है आपके फिफ्टी, पचास अर्धशतक। मैच बचे हैं आपके पांच, यानी कि पचास प्लस पच्चीस, पिचहत्तर तक आप पहुंच सकते हैं। तो चालीस के चक्कर से Patna थोड़ा सा ऊपर है। अब आपने जीतने कितने हैं? तीन जीतेंगे तो हो जाएंगे पैंसठ। पैंसठ में नब्बे परसेंट कंफर्मेशन मिल जानी चाहिए। पर अगर चार जीत लिए ना प्रभु, पांच हैं, चार जीतने इम्पॉसिबल नहीं है। अगर चार जीत लिए तो पॉइंट आपके हो जाएंगे सत्तर, और सत्तर में कोई ताकत आपको रोक नहीं पाएगी क्वालिफाई होने से। तो प्लेऑफ में जाना इनके लिए पॉसिबल, बिल्कुल पॉसिबल। इजी या टफ की कैटेगरी में मैं नहीं रखूंगा, संभव है, पॉसिबल है। अगली बात, मैचेस पड़े किस किस टीम के साथ हैं। आज आप खेल रहे हैं बुल से, उनसे हारे थे, दिक्कत यहां है। फिर खेल रहे हैं जेपीपी से, उनसे हारे थे। फिर खेल रहे हैं यू मुंबा से, उनसे हारे थे। फिर खेल रहे हैं तेलुगु टाइटन से, उनसे जीते थे। और फिर खेल रहे हैं हरियाणा स्टीलर्स से, उनसे भी जीते थे। तो बचे हुए पांच जो मैच है ना, उनमें से तीन टीम्स आपको हरा चुकी हैं। आपने दो नहीं तीन कम से कम मैच जीतने हैं, एक टाई हो जाएगा तो भी चलेगा। तो आगे जाना पॉसिबल है, संभव है, बिल्कुल आपके अपने हाथ में है। अब आइए जीत के सूत्रों पर। पिछले मैच में आपके लोकल बॉय ने, संदीप ने किया कमाल, सात रेड पॉइंट। बिहार में पले बड़े ये पहले खिलाड़ी नहीं हैं जो प्रो कबड्डी में खेले, ये बेगूसराय के हैं, लोकल टूर्नामेंट्स खेलकर, सीरीज खेलकर आगे आए हैं। पर बिहार में जिनका जन्म हुआ था, कौन बता सकता है उन दो भाइयों के नाम जो शुरुआती दो तीन सीजन खेले थे? चलिए ये आप लोगों के लिए सवाल है, जवाब मैं अगले एपिसोड में दूंगा, आप नीचे बताइए बिहार में पले बड़े कौन से वो खिलाड़ी हैं, बड़े नहीं लेकिन बिहार में जिनका जन्म हुआ वो बिहार की पृष्ठभूमि से हैं और प्रो कबड्डी खेले हैं। संदीप कुमार ने बढ़िया काम किया है। जीत के सूत्रों पे आइए। पहला, अपने तीन सबसे बेहतरीन इनफॉर्म रेडर होने चाहिए। फोर थ्री पे आपको खेलना है, तो सबसे बेहतरीन रेडर्स में सचिन रहेंगे, मंजीत रहेंगे, संदीप की हालिया फॉर्म देखते हुए उन्हें भी जरूर रखिए। नंबर दो, रेडिंग में जाइए ऑल आउट, क्योंकि बुल्स का डिफेंस है शेकी, वहां हो रहे हैं भारी परिवर्तन। कुछ परिवर्तन बिहार में भी चल रहे हैं, बुल्स के डिफेंस में ज्यादा परिवर्तन हो रहे हैं, उसका फायदा उठाइए। और नंबर तीन, डिफेंस में आपने बहुत डिफेंसिव नहीं रहना है, बहुत आक्रामक नहीं होना है, एकदम ऑल आउट मत जाइए। एक फ्रेज है जो मैं यूज करता हूं, कॉशियसली अग्रेसिव, ध्यानपूर्वक आक्रामक रहिए, ये आपके डिफेंस के लिए सूत्र है। एक्स फैक्टर मेरे लिए होंगे सचिन, सचिन, क्योंकि बुल्स की अभी भी जो थोड़ी बहुत मजबूती निकलती है वो रण सिंह और सुरजीत के कॉम्बिनेशन में निकलती है। ये मुकाबला सचिन और सुरजीत स्लैश रण सिंह का है। सामने आइए सुरजीत और रण सिंह की टीम पर। Bengaluru Bulls पिछला मैच आपने टाई खेला जेपीपी से अट्ठाईस अट्ठाईस, पिछले पांच में से आपने जीते हैं दो मुकाबले। यहां आ रही है दिक्कत, लगातार ये टीम नहीं जीत रही।
ओवरऑल जो आपने 16 मैचेस खेले हैं, छह मैच जीते हैं, ये अच्छी बात नहीं है। नौ मैच आप हारे, एक रहा टाई अभी अभी जो खेला, पॉइंट है आपके 40, मैक्सिमम आप ले सकते हैं 70। तो आपको बचे हुए छह में से तकरीबन सारे मैच जीतने पड़ेंगे, छह में से पांच तो जीतने ही पड़ेंगे। अगर आपने पांच मैच जीते तो आपके पॉइंट हो जाएंगे पैंसठ, अगर आपने छह जीते तो हो जाएंगे सत्तर। या तो पांच जीत के एक टाई करवाइए या छह के छह जीतिए। प्लेऑफ जाना टफ बट पॉसिबल, असंभव नहीं है। मैथ भी इसकी इजाजत देता है, प्रैक्टिकलिटी भी इसकी इजाजत देती है। लेकिन दिक्कत कहां आती है? दिक्कत अब आएगी इनके लिए। आज खेल रहे हैं Patna Pirates से, जीते थे, वेल डन। उसके बाद खेल रहे हैं यू मुंबा से, हारे थे। फिर खेल रहे हैं पुनेरी पलटन से, हारे थे। फिर खेल रहे हैं गुजरात जायंट से, हारे थे। फिर खेल रहे हैं दिल्ली से, हारे थे। फिर खेल रहे हैं हरियाणा से, हारे थे। तो बचे हुए छह मैच ऐसे हैं जिसकी पांच टीम्स आपको पहले हरा चुकी हैं। अब आपको उल्टा करना पड़ेगा, काया पलट करनी पड़ेगी। जीत के सूत्र आपके लिए क्या हैं? रेडिंग में सूत्रों से पहले इनके लिए भी दिक्कत आती है। ट्रबल यह है कि आपके रेडर्स लगातार नहीं चल रहे। पिछले मैच में भरत को बाहर बैठाना पड़ा, बाद में लाना पड़ा, शॉक थेरेपी देनी पड़ी। क्यों? क्योंकि नहीं चल रहे सारे रेडर। तो ऐसे में कोच साहब क्या करें? सूत्र नंबर एक, मुझे ऐसा लगता है कि बाम की तिकड़ी खिलाइए, बी ए एम, बी से भरत, ए से अक्षित और एम से मोनू। भरत आपके सबसे अनुभवी रेडर हैं, आपके सबसे बड़े स्टार हैं। अक्षित हाल में परफॉर्म कर रहे हैं, मोनू ने अच्छा काम किया पिछले मैच में और एक शानदार ऑलराउंडर हैं। नंबर दो, भरत दोनों साइड से रेड रेड करने में सक्षम हैं, तो एक रेड राइट से करें, एक लेफ्ट से करें, किक बड़ी अच्छी लगाते हैं, कॉर्नर्स पे अटैक कीजिए, जो मजबूत पक्ष है पटना का उनको बाहर कीजिए। और नंबर तीन, सुरजीत, आपने विरोधी टीम के लंबे रेडर्स पे करने हैं प्रभु, सिर्फ थाई होल्ड या double thigh hold, dash avoid कीजिए, लंबे रेडर हैं, रिस्की हो सकता है। और नंबर चार, रण सिंह बहुत अच्छी फॉर्म में है, सुरजीत के साथ कॉम्बिनेशन बना के अगर रेडर आपके इलाके में बोनस करने आता है, फेक बोनस से सावधान रहिए, अंदर आता है तो थाइस पे मारिए डाइव, सुरजीत का मिल सकता है सपोर्ट। इसीलिए एक्स फैक्टर मेरे लिए ये दो खिलाड़ी हैं, रण सिंह और सुरजीत की जोड़ी अगर चलती है, मंजीत, सचिन और उनके साथियों को रोक पाती है तो आपकी जीत संभव है। मुश्किल काम, पलड़ा किसका भारी है? हालिया फॉर्म को देखिए, आप लोगों को भी पता होगा कि पटना का पलड़ा थोड़ा सा भारी लग रहा है। हालिया फॉर्म भी अच्छी है, पिछले पांच में से एक ही मैच हारे हैं, अपने घर का एडवांटेज तो फिर है ही है उनके पास। अब दूसरे मैच पे आ जाइए, जेपीपी के सामने है Tamil Thalaivas. यहां भी चल रहा है चालीस ka chakkar प्रभु, क्यों बताता हूं। सबसे पहले कहानियां देखिए। पिछला मैच इन दोनों टीम्स के बीच में चेन्नई में हुआ था, Tamil Thalaivas के घर में हुआ था और जेपीपी जीते थे पच्चीस चौबीस।
कहानी नंबर दो, अजिंक्य पवार जो अब Thalaivas में हैं, किसी टाइम जेपीपी में हुआ करते थे। अजीत वी अजीत कुमार जो अभी जेपीपी में हैं, उनका करियर शुरू Tamil Thalaivas से हुआ था और वो हैं भी तमिलनाडु से। और कहानी नंबर चार, ये दो दिग्गज कोचिस का मुकाबला है। अशन कुमार साहब लेजेंड हैं, 1990 एशियन गेम्स खेले थे। संजीव कुमार साहब उन्नीस सौ अट्ठानवे, 2002, दोनों अपने अपने एरा के लेजेंड खिलाड़ी रहे हैं, दोनों बेहतरीन कोचेज रहे हैं, दोनों ने इंटरनेशनल टीम्स को कोच किया है और दोनों को अब उनके फैंस बड़ी हसरत भरी निगाहों से देख रहे हैं। संजीव भाई को इसलिए हसरत भरी निगाहों से देख रहे हैं कि दोबारा ट्रॉफी जितवाएंगे, अशन कुमार जी को इसलिए देख रहे हैं कि टीम को दोबारा प्लेऑफ में लेके जाएंगे। अब आइए दूसरी बात पे, हालिया फॉर्म, जीत के सूत्र। जेपीपी पिछला मैच रहा आपका टाई 28-28, बट कोई बात नहीं, 12 मैचेस अनबीटन रही है ये टीम, अद्भुत रिकॉर्ड है, ऐसा बहुत सीजन्स में एक बार देखने को मिलता है। तो ओवरऑल आपने खेले हैं 16 मैचेस, जीते हैं 11, हारे हैं सिर्फ 2, 3 रहे हैं टाई, पॉइंट हैं आपके 66 और 66 में 2 सीजन पहले क्वालिफिकेशन मिला था। आज जीते तो इतना बड़ा टिक मार्क लग जाएगा, क्वालिफाइड मेरी किताब में हो जाएंगे, मैथमेटिकली हो या ना हो। मैक्सिमम आप अभी भी 96 पॉइंट ले सकते हैं। उसके बाद अच्छी बात क्या है वो सुनिए। आज खेल रहे हैं Tamil Thalaivas से, जीते थे, फिर खेल रहे हैं पटना से, जीते थे, फिर खेल रहे हैं दिल्ली से, टाई रहा था, फिर खेल रहे हैं यूपी से, तेलुगु टाइटन से और बंगाल वॉरियर से, सॉरी गुजरात जायंट से, तीनों से जीते थे। यानी आने वाले मैचेस में कोई टीम ऐसी नहीं है जो इनको पहले हरा चुकी हो। तो जीत के सूत्र भी आपके लिए रहेंगे साधारण। पहला, 5-2 पे खेलिए, क्योंकि अभी भी Tamil Thalaivas की मजबूती आती है उनकी रेडिंग में। लेफ्ट रेडर अजिंक्य पवार, एक हिमांशु, दो हिमांशु, नरिंदर कंडोला, तो आपको 5 डिफेंडर चाहिए। तो या तो रेजा मीर बघेरी के साथ रख लीजिए के अभिषेक को, या साहुल के साथ रखिए लकी शर्मा को, यानी कि या तो एक एक्स्ट्रा लेफ्ट कवर या एक एक्स्ट्रा राइट कॉर्नर, ताकि आप लेफ्ट रेडर्स पे लगाम कस सकें। नंबर 2 सूत्र है रेडर्स के लिए। टीम के सबसे बड़े रेडर अर्जुन देशवाल, सबसे पहले आपको बधाई जो आपको उत्तर प्रदेश में डीएसपी साहब का अभी अभी पद मिला है, बहुत बहुत मुबारक डीएसपी साहब। अर्जुन का काम यह है कि कॉर्नर्स के सामने फेक बोनस करें, जब कवर उन पे अटैक करेंगे मोहित अभिषेक तो अपने एस्केपिंग स्किल दिखा के कवर्स को ठिकाने लगाइए। वी अजीत कुमार लेफ्ट से रेड करते हैं, रनिंग हैंड टच कीजिए राइट, सॉरी लेफ्ट इन पे, लेफ्ट कॉर्नर पे, आप कॉर्नर्स को ठिकाने लगाइए। एक्स फैक्टर मेरे लिए रहेंगे रेजा मीर बघेरी और Sahul Kumar. Left cover right corner की जो, अ, रेगुलर जोड़ी है उनका काम है सामने वाले लेफ्ट रेडर्स को रोकना।
सामने वाली टीम पे आ जाइए, Tamil Thalaivas बहुत बढ़िया रिदम पकड़ ली है। शुरू में बहुत कमजोर खेल रहे थे, अब पिछले लगातार चार मैच आपने जीते हैं और अचानक से ये टीम आ गई है प्लेऑफ की कंटेंशन में। पिछला मैच आपने खेला यू मुंबा से और उनको पचास चौंतीस एक तरफा हराया, पूरी टीम चली, दोनों रेडर चले, चारों डिफेंडर चले। ओवरऑल आपने 16 मैचेस खेले हैं, सात जीते हैं, नौ हारे हैं, पॉइंट हैं आपके 40 ka chakkar बाबू भैया, उस चक्कर में ये भी हैं, लेकिन 70 तक आप जा सकते हैं। मैच पड़े हैं छह, पांच मैच जीते तो आपके पॉइंट हो जाएंगे 65, मिल सकता है क्वालिफिकेशन। पांच जीत एक टाई चाहिए या छह की छह जीत चाहिए। टफ बट पॉसिबल, पॉसिबल, क्योंकि पिछले चार अगर लगातार जीते हैं तो अगले पांच भी जीत सकते हैं, कोई बड़ी बात नहीं। अश्विन कुमार साहब बहुत दिमाग वाले कोच हैं। दिक्कत कहां आती है? दिक्कत यहां आती है, आज आप खेल रहे हैं जेपीपी से, उनसे हारे थे, फिर खेल रहे हैं गुजरात से, उनसे हारे थे, फिर खेल रहे हैं यूपी से, उनसे जीते थे, फिर खेल रहे हैं पुणे से, उनसे हारे थे, फिर खेल रहे हैं दिल्ली से, जीते थे, और फिर खेल रहे हैं बंगाल से, हारे थे। यानी कि जो आने वाले मैच हैं उन छह में से आपने सिर्फ दो टीम्स को हराया है। अब पासे पलटने हैं, कैसे पलटेंगे? जीत के सूत्र क्या हैं? पहला जीत का सूत्र, गेम को थोड़ा सा धीमा रखना है। जेपीपी ऑलमोस्ट क्वालिफाइड है, उनकी टीम सेट है, आपकी टीम क्वालिफाइड नहीं है। आपको फूंक फूंक के कदम रखने हैं, कोई अतिरिक्त जोखिम नहीं लेना है, स्लो पेस पे मैच को खेलिए। नंबर दो, आपके रेडर्स, सामने वाली टीम जरूर दो लेफ्ट कवर या दो राइट कॉर्नर के साथ खेलेगी, तो कॉर्नर टू कवर छोटे एरिया में फुटवर्क नहीं करना है, पूरे मैट की चौड़ाई को मापना है। कॉर्नर टू कॉर्नर खेलिए ताकि जो कवर्स की जोड़ी है वो आपके ऊपर प्रेशर ना बना पाए, इनको पीछे धकेलिए। नंबर तीन, अर्जुन देशवाल पे कीजिए सरप्राइज अटैक, या तो सेकंड मैन पे खड़े हुए हिमांशु, अगर वो राइट इन पे खड़े हैं सरप्राइज अटैक करें, कवर्स के पीछे से निकल के डबल थाई होल्ड करें, या डबल चेन के साथ एक चेन कवर की एक चेन कॉर्नर की सरप्राइज कीजिए। डायरेक्ट अटैक, डायरेक्ट टैकल मत कीजिए अर्जुन देशवाल को। एक्स फैक्टर मेरे लिए रहने वाले हैं अजिंक्य पवार, क्योंकि सामने वाली टीम की मजबूती अर्जुन तो है ही है, लेकिन उनका डिफेंस भी बड़ा कातिलाना है। अगर अजिंक्य ने कवर कॉर्नर की कॉम्बिनेशन को तोड़ा तो जीत आपकी तरफ थोड़ी सी झुक सकती है। झुकेगी कहां? ओवरऑल देखिए तो जयपुर पिंक पैंथर्स ज्यादा हैवी लग रहे हैं, ज्यादा हावी लग रहे हैं, पर मुझे कहीं ना कहीं अंदर से आवाज आ रही है प्रभु, ये मैच होगा बहुत क्लोज, या तो एक दो पॉइंट से Tamil Thalaivas जीतेंगे या मैच रहेगा टाई, ऐसा ही कुछ नतीजा आने वाला है। आप प्रभु लोगों को जो लगता है कमेंट्स में बताइए। और जो मैंने पहला सवाल पूछा था कि बिहार मूल के दो भाई शुरुआती दो तीन सीजन प्रो कबड्डी में खेले हैं, उनका नाम क्या है? भाग्यशाली विजेताओं को मिलेगा मेरा नमस्कार। जय हिंद। अगले वीडियो में मिलूंगा आपसे।